दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो आप कोई भी मकान बनाते हैं तो उसके लिए आप sewer line डालते हैं। sewer लाइन वो होता है जिसमें आपका टॉयलेट का जो वेस्ट मटेरियल होता है उसके लिए आप अलग पाइप डालते हैं, और जो पानी यानी बाथरूम का पानी, किचन का पानी या फिर रेन वाटर का जो पानी होता है उसको निकालने के लिए फिर आप उसको एक अलग पाइप लाइन डालते हैं, यानी पीवीसी लाइन जो waste pipe हम लोग डालते हैं उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि sewer लाइन हम अपने घर के पीछे से या घर के साइड से जो हम जगह छोड़े रहते हैं वहाँ से निकालते हैं, और जो हमारा जो घर का फाउंडेशन होता है यानी कि जो हमारा ग्राउंड लेवल होता है, ग्राउंड लेवल से थोड़ा सा नीचे वो लाइन जाता है, फिर हमारा वो जाके नाले में गिर जाता है या अगर हम सोकपिट या सेप्टिक टैंक बनाए होते हैं वहाँ जाता है। तो sewer लाइन डालने के लिए सबसे पहले यहाँ देखिए खुदाई करते हैं लेवल निकाल के, फिर वहाँ पर ईंट का ईंट को अच्छे से हम तोड़ के डालते हैं दुरमुट करके, फिर उसमें हम पाइप लाइन डालते हैं अपना लेवल निकालने के बाद। तो यहाँ पे आप जैसा देख रहे हैं यहाँ पे दो पाइपें आपको दिख रही है, और ये जो जगह मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे ये ऊपर से आपको दिखाई दे रहा होगा दीवार के सहारे दो पाइपें उतर रहा है, एक वेस्ट मटेरियल का और एक यहाँ पे जो वेस्ट पानी होता है यानी कि बाथरूम का, किचन का पानी, उसके लिए। तो जो वेस्ट मटेरियल के यहाँ के पाइप डाला गया है वो छः इंच का डाला गया है, और जो यहाँ पे पानी के लिए जो पाइप डाला गया है वेस्ट पानी के लिए वो यहाँ पे चार इंच की डाली गई है, छः के जी प्रेशर में ये पाइप डाला गया है। नीचे पहले आपको ईंट का टुकड़े उकड़े डाल लेना है, दुरमुट से अच्छे से कुटाई करके उस पर आपको एक दो चार रेशियो में रोड़ी डालनी है। फिर रोड़ी डालने के बाद उस पर आपको पाइप अच्छे से बिछा लेनी है। पाइप बिछाने के बाद फिर आपको उसके ऊपर से पूरा पाइप को कवर कर देना है मसाला बना के एक दो चार रेशियो में, यानी कि एक रेशियो आपका सीमेंट हो गया, दो रेशियो आपका बालू हो गया और चार रेशियो आपको गिट्टी हो गई। तो ये आप देख सकते हैं कि पूरा इसकी ढलाई करके अच्छे से पाइप को पैक कर दिया गया है, ताकि देखिए अगर इस पे ज़्यादा लोड पड़ता है या उस पे पाइप पे कुछ गिरता है तो वो टूट सकता है। और जैसा दोस्तों आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जैसे जैसे यहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि जब हम बड़ा मकान बनाते हैं या मान लीजिए कि आपके घर में दो तरफ या तीन तरफ टॉयलेट दिया जाता है, ऊपर से नीचे तक लाइनें आती हैं, तो वहाँ पे क्या होता है कि उसको मिलाने के लिए हम बीच-बीच में जगह यहाँ पे छोड़ छोड़ते जाते हैं ताकि वहाँ हम चैम्बर बनाएंगे। तो वहाँ हमको चैम्बर भी देनी पड़ती है, क्योंकि अगर आप मान लीजिए कि पूरा यहाँ पे बीस फीट, तीस फीट, चालीस फीट, पचास फीट की लाइनें डालते हैं तो एक साथ आप उतना लंबा लाइन नहीं डाल सकते हैं, आपको बीच-बीच में चैम्बर देनी पड़ती है उस पानी के प्रेशर को कम करने के लिए, उस पानी को डिवाइड करने के लिए, उस जगह को डिवाइड करने के लिए। या फिर कई बार होता है कि मान लीजिए कि एक लाइन से आप पाइप को ले जा रहे हैं, बीच में आप ऊपर से एक और आपका वहाँ पे टॉयलेट का पानी, किचन का पानी, वहाँ मतलब पाइप लाइन आ रहा है, तो वहाँ पे उसका एक जंक्शन बनता है। जैसा आप यहाँ देख रहे हैं कि इधर से भी पाइप निकल रहा है, एक तो सीधा वो पाइप आ रहा है, फिर यहाँ पीछे से यहाँ पे पाइप और जाके उसमें मिल रहा है जो हमारा ड्रेनेज लाइन है उसमें। तो यहाँ पे क्या है कि एक चैम्बर का जगह बन रहा है। तो फिर दोस्तों कई बार देखता हूँ मैं साइड पे कि लोग क्या करते हैं कि सिंपल सा वहाँ पे ईंट का चुनाई करा के यानी ब्रिक वर्क करा के चार इंच की दीवार में और वहाँ पे चैम्बर बना देते हैं और फिर उसमें से पाइप को जोड़ के फिर वो आगे अपना नाले में या फिर सेप्टिक टैंक में डाल देते हैं। लेकिन दोस्तों जो सिंपल आप जो चैम्बर बनाते हैं उसमें क्या होता है, कई बार देखा जाता है कि पानी वहाँ पे फंसने का चांस रहता है, पानी वहाँ फंसने लगता है। फिर आप आगे वहाँ से जो आ, ये पाइप जो आगे जोड़ते हैं नाले में डालने के लिए या फिर सेप्टिक टैंक में, तो वहाँ पे क्या होता है कि वो पानी वहाँ पे प्रेशर से फिर आगे नहीं जा पाता है। तो कई बार होता क्या है कि वहाँ चैम्बर पे आपका पानी ओवरफ्लो होने लगता है, आपका जो घर है घर में पानी फैलने लगता है या आस पड़ोस के वहाँ नाले पे या रोड पे या दीवार पे वहाँ पे पानी फैलने लगती है। तो दोस्तों ऐसे केस में अगर मान लीजिए कि आप जो sewer लाइन डाल रहे हैं उसमें अगर दो तीन जगह आपका चैम्बर बन रहा है तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो चैम्बर बनाना है आपको ईंट का ही चैम्बर बनाएं। चैम्बर बनाने के बाद आपको क्या करना है, उसका अच्छे से प्लास्टर कर लेना है। और दोस्तों कभी भी आप देखिए जो चैम्बर बनेगा वो कभी भी आपको फ्लैट नहीं बनाना है, यानी कि जो नीचे से जो समतल नहीं बनाना है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे तीन पाइप आ रहा है, तो इसमें एक तो रेन वाटर का है वो आप छोड़ दीजिए, बाकी यहाँ जो आप देख रहे हैं एक ये जो चैम्बर है पहला ये है हमारा वेस्ट पानी का, और ये जो पीछे आपको चैम्बर दिखाई दे रहा है सिंगल लाइन है, ये हमारा वेस्ट मटेरियल का है यानी टॉयलेट का। तो ये आप देख रहे हैं पीछे से वहाँ पे एक वहाँ पे टॉयलेट आ रहा था तो वहाँ पे एक चैम ऊपर से उतरा है तो वहाँ पे एक चैम्बर दिया गया है। फिर यहाँ पे एक आपको चैम्बर दिखाई दे रहा है, फिर आगे वहाँ पे कॉर्नर पे दिया गया है, फिर वहाँ से जो है आपको नाले में वो पाइप को मिलाया गया है। तो दोस्तों कभी भी आप ये देखिए यहाँ से क्या है कि ये रेन वाटर के लिए यहाँ जो आप देख रहे हैं कि ये पाइप यहाँ पे आया हुआ है और यहाँ पे जो पानी ये चैम्बर में यानी पाइप को गिराया गया है। तो आपको कभी भी जो नीचे का फर्श है ना चैम्बर का, वो एक बराबर नहीं रखना है, आपको उसमें स्लोप देना है। स्लोप क्या है, जैसे मैं आपको यहाँ पे और नज़दीक से समझा देता हूँ। देखिए आप उसमें ये देखिए जैसे स्लोप दिया गया है कि सीधा इधर से भी सम स्लोप दिया गया है, उधर से भी स्लोप दिया गया है, और पाइप को आमने सामने वहाँ पे छोटा सा एक नाला टाइप का गहराई दे दिया गया है ताकि पानी वहाँ से गिरेगा और डायरेक्ट सीधा चला जाएगा। कई बार क्या होता है कि आप समतल बना देते हैं एकदम एक बराबर फ्लैट सरफेस, तो पानी वहाँ जमने लगता है, वहाँ पे कचरा वगैरह भी जमने लगता है, तो धीरे धीरे क्या है चैम्बर वहाँ पे ओवरफ्लो होने लगता है। अब क्या है कि एक तो आपको स्लोप का ध्यान देना है, कभी भी आपको फ्लैट नहीं बनाना है। दूसरा बात कि आप जब भी चैम्बर बनाएं तो ये डॉक्टर फिक्सिट का आप तीन सौ एक P D क्रीट यू आर पी देख रहे हैं, इसमें आपको दो कोट में आपको ये केमिकल है उस पर पूरा घोल बना के लगा देना है। और ये जो केमिकल आप मिलाएंगे इसमें आपको बिल्कुल भी पानी नहीं मिलाना है। अगर आप एक के जी सीमेंट ले रहे हैं तो आपको यहाँ पे करीबन एक, एक लीटर या एक के जी ही आपको यू आर पी भी लेना है। जैसे आप मान लीजिए कि दो ग्लास अगर आप यू आर पी ले रहे हैं तो दो ग्लास ही आपको सीमेंट लेके उसको मिला के और अच्छे से उसको घोल को लगाना है। अब जैसे देखिए इसमें भी यहाँ स्लोप जो है आप देख रहे हैं, साइड से जो जगह बचा है उसमें स्लोप दिया गया है। ये पाइप को आमने सामने आप देखिए कि उसमें पतला से ढाल दे के उसको मिलाया गया है। तो आपको फ्लैट नहीं रखना है, आपको स्लोप बना के चलना है। तो कभी भी जो है आपका चैम्बर वहाँ पे पानी उसमें नहीं फंसेगा, कचरा नहीं फंसेगा और जो पानी आएगा वो सीधा आपका जो है मेन चैम्बर में जाएगा। मेन चैम्बर से वो आपके नाले में या फिर सेप्टिक टैंक में चला जाएगा। जो वेस्ट मटेरियल का ये चैम्बर देख रहे हैं, इसमें भी जो आमने सामने जो छः इंच का या आठ इंच का पाइप यहाँ पे यूज किया गया है वो भी बिल्कुल यहाँ पे कहीं पे भी फंसने का चांस नहीं है। और ये अच्छे से वाटर प्रूफिंग की गई है, तो यहाँ से भी कहीं से भी यहाँ पे लीकेज होने का भी चांस नहीं है।